तेम इडिया के कप्तान रोई शर्मा को कैप्टन कूल कहा जाता है वो उनके बरताव कियों जिसे बहुत शान्त रहते हैं फील्ड पे खिलाडियों के साथ मस्ती मजाक करते रहते हैं चाहे साथी खिलाड़ियों या विरोधी टीम के खिलाड़ी लेकिन जब रोई शर्मा को गुस्सा आया तो क्या हुआ चलिए आपको बताते साउथ अफरीका के खिलाब दूसरे टेस्स मैच किस वाकिये के बारे में अच्छी खासी बल्ले बाजी चल रही थी साउथ अफरीका लीड ले चुका था और कही न कहीं ये डर लगने लगा था कि कहीं बड़ा स्कोर ना बन जाए और एक जीत का सबना केप टाउन में फिर से चकना चूर ना हो जाए इसी बीच प्रसिद कृष्णा को गेंद बाजी दी गई तो एमपायर ने रोई शर्मा को दुबारा से वो गेंद थमा दी और कहा कि आप इस गेंद से गिंद बाजी कीजिए तो आप जानते हैं रोई शर्मा का जवाब क्या था इस हरकत पे रोई शर्मा हो गए आग बबूला उन्होंने कह दिया कि ये कौन सा रूल है स्टंप माइक में वो कहते हुए सुनाई दिये कि ये कौन सा रूल होता है भाई जिसके जवाब में एमपायर ने कहा कि भाई यही रूला पुरानी गेंद आज चुकी है तो आप इसी से गेंद बाजी कीजिए हाला कि उसके बाद उन्होंने गेंद वापस दी और हार्ट बॉल की बात करते हुए वो आगे बढ़ गए और बुम्रा के पास गिंद बाजी के लिए चले गए लेकिन ये दर्शाथा है इंटेंसिटी ये दर्शाथा है रोई शर्बा की इंटेंसिटी की मैच जीतने के लिए हम जीजान लगा देंगे और अगर कुछ बात होगी तो कैप्टन कूल से कैप्टन एग्रेसिव भी बन सकते हैं साथ अफरीका में टेस्स सिरीज के दौरान आपको रोई शर्बा की कफ्तान ही कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताईए